जय हिंद स्टूडेंट्स, मैं हूं रवि कुमार सक्सेना, आपका अपना छोटा सा प्यारा चैनल Number 1 Classes में आपका स्वागत है। आज हम एक नए टॉपिक के ऊपर चर्चा करने जा रहे हैं जिसका नाम है मोमेंट। सो मोमेंट जो है फर्स्ट यूनिट में आपको पढ़ना था। मोमेंट के बारे में जो हम फर्स्ट यूनिट में आपको इंट्रोडक्शन दिए हैं, लेकिन सेकेंड यूनिट में बीम का प्रॉब्लम करने से पहले आपको मोमेंट का प्रॉब्लम आना चाहिए, अर्थात मोमेंट निकालना आपको आना चाहिए। फर्स्ट यूनिट में जो है आपको इंट्रोडक्शन ऑफ मोमेंट था और मोमेंट कितने प्रकार के होते हैं ये आपको पढ़ना था। सो फर्स्ट यूनिट में हमने आपको बताया था मोमेंट क्या होता है, अर्थात force into perpendicular distance is called moment. अगर आप वीडियो नहीं देखे होंगे तो वहाँ पर आप जाके मोमेंट को देख सकते हैं। फिर भी जो है मैं यहाँ पर आपको मोमेंट का प्रॉब्लम करने से पहले हम एक बार मोमेंट को रिवाइज कर देते हैं। मोमेंट क्या होता है? Force into perpendicular distance. जैसे कि मान लीजिए अगर ये बीम है, अगर इस पर जो है फोर्स यहाँ पर लग रहा है मान लीजिए 3 न्यूटन, और यहाँ पर ए पॉइंट है, यहाँ पर बी पॉइंट है और यहाँ पर सी पॉइंट है। अगर हम आपसे पूछें यहाँ पर जो है डिस्टेंस है 4 मीटर और यह है 2 मीटर। अगर हम पूछें कि मोमेंट यहाँ पर निकालिए ए पॉइंट पर, तो मोमेंट क्या होगा? तो यहाँ पर फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस, अर्थात ये वाला डिस्टेंस, तो फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस, यहाँ पर फोर्स कितना है 3 न्यूटन और परपेंडिकुलर डिस्टेंस अगर ए पर निकालना है तो ए सी हो जाएगा, ठीक है। अगर बी पर निकालना है तो सी बी हो जाएगा या बी सी हो जाएगा। सो मोमेंट होता है फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस, अर्थात product of force and perpendicular distance is called moment. Moment जो है दो प्रकार का होता है, जिस तरह से हम जो है फर्स्ट यूनिट में आपको बताए थे, क्लॉकवाइज मोमेंट होता है, एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट होता है। क्लॉकवाइज मोमेंट क्या होता है उसको समझने की कोशिश कीजिएगा, और एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट क्या होता है उसको समझने की कोशिश कीजिएगा। सो घड़ी जो है आपके घर में होगा, दीवार घड़ी होगा। क्लॉकवाइज मोमेंट कहने का मतलब जो घड़ी की दिशा में मोमेंट जो है इफेक्ट डालेगा उसको हम बोलते हैं क्लॉकवाइज मोमेंट। अगर फोर्स जो है अगर किसी बॉडी पर लग रहा है और बॉडी जो है बेंड कर रहा है एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, तो उसको हम बोलते हैं एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट। जैसे कि यहाँ पर समझने की कोशिश कीजिएगा, मान लीजिए ये आपका जो है फोर्स है, ठीक है, मान लीजिए फोर्स हो गया एफ और यहाँ पर जो है आपका डिस्टेंस है डी, फोर्स और डिस्टेंस है। तो यहाँ पर जब फोर्स लगेगा एफ तो बॉडी जो है किस तरह से बेंड करेगा, तो बॉडी जो है इस डायरेक्शन में बेंड करेगा, ठीक है। दूसरा एक, एक, एक जो है एग्जाम्पल को लेते हैं, ठीक है। मान लीजिए एक और एग्जाम्पल लेते हैं। मान लीजिए आपके पास जो है सेम वही बीम है या बॉडी है और यहाँ पर जो है आपका फोर्स जो है इस तरह से लग रहा है, ठीक है। सो ये आपका हो गया फोर्स और इसका डिस्टेंस जो है हो गया आपका डी, ठीक है। सो इस बार जो है बॉडी जो है किस तरह से बेंड करेगा, तो इस तरह से बेंड करेगा। एरो को समझिएगा, यहाँ पर जब फोर्स लगा था तो बॉडी जो है इस तरह से बेंड करेगा और यहाँ पर जब फोर्स लगेगा तो ये फोर्स इधर से लगेगा तो इस तरह से बेंड करेगा।
सो क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज क्या होता है, देखिए ये जो है घड़ी के डायरेक्शन में जा रहा है, अर्थात यहाँ पर 12 होता है, ठीक है, यहाँ पर जो है 6 होता है और यहाँ पर 3 होता है, यहाँ पर 9 होता है। सो ये जो है घड़ी के डायरेक्शन में जा रहा है, ठीक है, यहाँ पर 12 है और यहाँ पर 3 है, यहाँ पर 6 है, यहाँ पर 9 है, ठीक है। सो ये जो है घड़ी के डायरेक्शन में बेंड कर रहा है, इसलिए इसको बोलेंगे क्लॉकवाइज मोमेंट, ठीक है। ये हो गया आपका क्लॉकवाइज मोमेंट, ठीक है। So C L O C K clockwise moment, ये हो गया क्लॉकवाइज मोमेंट। अब देखिए यहाँ पर देखिए बी नंबर में, यहाँ पर जो है मान लीजिए यहाँ पर 12 हो गया, यहाँ पर 6 हो गया, यहाँ पर 3 हो गया, यहाँ पर 9 हो गया। तो ये जो है एंटी क्लॉकवाइज में जा रहा है, यहाँ पर जो है इस तरह से मूवमेंट कर रहा है, ठीक है, ये इस तरह से बेंड कर रहा है, तो इसको हम क्या बोलेंगे, घड़ी के विपरीत दिशा में जा रहा है, इसलिए इस मोमेंट को हम लोग बोलेंगे एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट, अर्थात ए सी डब्ल्यू, ठीक है। शॉर्टकट में अगर हम लिखना चाहें तो एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट हो गया, ए सी डब्ल्यू मोमेंट हो गया, ठीक है। सो एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट क्या होता है, क्लॉकवाइज मोमेंट क्या होता है, ये आपको समझ में आ गया। अब प्रश्न आती है कि बहुत सारे छात्र छात्राएँ ये कहते हैं कि सर एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट को प्लस लेना है या क्लॉकवाइज मोमेंट को प्लस लेना है। तो ये जो है आपकी मर्जी है। अगर आप एक बार डिसाइड कर लीजिए मन में कि क्लॉकवाइज मोमेंट को प्लस लेंगे कि एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट को प्लस लेना है, आप जो भी डिसाइड कर सकते हैं वो भी जो है सही हो सकता है। अगर आपने सोचा कि हम क्लॉकवाइज मोमेंट को प्लस लेंगे तो हमेशा जो है आप क्लॉकवाइज मोमेंट को प्लस लीजिएगा। अगर आपने सोचा कि एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट को प्लस लेना है तो हमेशा जो है एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट को, अ, जो है आप प्लस लीजिएगा। कई एक बुक में जो है क्लॉकवाइज को जो है पॉजिटिव दिखाया जाता है, कई एक बुक में जो है एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट को प्लस दिखाया जाता है। तो ये जो है कोई मैटर नहीं रखता है, आपकी मर्जी मन मर्जी है, आप जो भी जो है ले सकते हैं। अब जो है मोमेंट को किस तरह से सोल्व करना है, ये जो है आपके जो है मेन मुद्दा है, क्योंकि हम जो है यहाँ पर मोमेंट का कुछ प्रॉब्लम लेकर आएँगे, क्योंकि मोमेंट जो है मोमेंट तो कई एक बच्चे जाते हैं और लेकिन मोमेंट के ऊपर प्रॉब्लम को करने नहीं जानते हैं, ठीक है। सो <clears throat> आप मुझे जो है थोड़ा सा टाइम को दीजिएगा ताकि हम आपको मोमेंट का प्रॉब्लम सिखा दें। सो पहला प्रॉब्लम लिखिएगा, मान लीजिए आपके पास जो है एक बीम है, ठीक है, और यहाँ पर जो है ए पॉइंट है, यहाँ पर बी पॉइंट है, और आपसे पूछा जाए यहाँ पर एक फोर्स है, ठीक है, तीन फोर्स है, इसका वैल्यू है दो न्यूटन, इसका वैल्यू है चार न्यूटन, इसका वैल्यू है सिक्स न्यूटन, ठीक है। सो आपको दिख रहा है, चलिए दिख रहा है। उसके बाद हम डिस्टेंस डालते हैं, ठीक है। सो <clears throat> यहाँ पर डिस्टेंस है चार मीटर, ये है दो मीटर और ये भी है दो मीटर। सो यहाँ पर हो गया C point D point. So इस तरह का क्वेश्चन है और हमें जो है मोमेंट निकालना है, ठीक है। सो क्वेश्चन में दिया हुआ रहता है find, find moment at A point, हम आपको जो है मोमेंट से सारा क्लियर जो है डॉट कर देंगे, ठीक है। जितना भी डॉट होगा सब जो है हम क्लियर कर देंगे। सो, यहाँ पर लिखा हुआ है कि ए पॉइंट पर हमें मोमेंट निकालना है। ये जो है बहुत जो है इम्पोर्टेंट मतलब कि पॉइंट है कि किस पॉइंट पर हमें मोमेंट निकालना है, क्योंकि अगर पॉइंट वेरी करेगा तो मोमेंट का वैल्यू भी जो है बदल जाएगा। आप जो है ध्यान से सुनिएगा, अगर हम पॉइंट को बदल दें तो मोमेंट का वैल्यू भी बदल जाएगा, ठीक है। इसलिए पॉइंट जो है बहुत मायने रखता है कि किस पॉइंट पर आप मोमेंट निकाल रहे हैं। तो सबसे पहले हम अब जो है मोमेंट निकाल रहे हैं ए पॉइंट पर, ए पॉइंट पर। सो जो हम मेथड अप्लाई करेंगे उसमें जो है आ, हम क्या करते हैं कि अगर जो है मोमेंट, अगर मोमेंट क्लॉकवाइज है तो उसको हम जो है प्लस लेंगे, अगर मोमेंट एंटी क्लॉकवाइज है तो उसको हम माइनस लेंगे। सो यहाँ पर हम लिख देते हैं क्लॉकवाइज मोमेंट जो है हम प्लस लेंगे और एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट को हम माइनस लेंगे, ठीक है। अब ये बोलिएगा कि सर बुक में अलग लिखा हुआ है, तो हो सकता है अलग, क्योंकि हमने जो है शुरू में ही आपको बता दिया आपकी मन, हमको जो है मन है कि हम क्लॉकवाइज को प्लस लेंगे और एंटी क्लॉकवाइज को नेगेटिव लेंगे, ठीक है। अब देखिए ये कौन सा मोमेंट है, क्लॉकवाइज मोमेंट है। चार न्यूटन कौन सा मोमेंट है, क्लॉकवाइज मोमेंट है। दो न्यूटन कौन सा मोमेंट है, क्लॉकवाइज मोमेंट है। मोमेंट क्या होता है, ठीक है, ए पॉइंट पर निकाल रहे हैं इसलिए हम लिखेंगे मोमेंट एम, और ए पॉइंट पर निकाल रहे हैं इसलिए एम सफिक्स ए लिखेंगे, ठीक है। जिस पॉइंट पर मोमेंट निकालेंगे लिखेंगे एम, अगर ए पॉइंट पर निकाल रहे हैं तो ए, अगर बी पॉइंट पर निकालेंगे तो बी, अगर सी पॉइंट पर निकालेंगे तो C. Force into perpendicular distance, ध्यान से सुनिएगा, force into perpendicular distance is called moment. So सबसे पहले अगर फोर्स लें तो सिक्स न्यूटन, तो सिक्स न्यूटन लिख दिए, इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस। अब आपके मन में सवाल उठता है कि डिस्टेंस कौन सा डिस्टेंस, तो जिस पॉइंट पर निकाल रहे हैं उस पॉइंट पर आपको आना है। सो यहाँ से हमको आना है ए पॉइंट पर, क्योंकि हम ए पॉइंट पर निकाल रहे हैं। सो इस पॉइंट से इस पॉइंट तक का दूरी क्या है, अर्थात बी से ए का दूरी क्या है, क्योंकि हम ए पर निकाल रहे हैं। So force into perpendicular distance, तो हो गया दो, दो चार, चार चार आठ। सो फोर्स हो गया सिक्स और डिस्टेंस हो गया आठ, ठीक है, तो ये हो गया। उसके बाद प्लस दूसरा फोर्स में आते हैं, कितना है, चार न्यूटन, तो four into force into perpendicular distance. So यहाँ से चार से ए पर निकाल रहे हैं, इसलिए ए का डिस्टेंस क्या होगा, सो चार से ए तक का डिस्टेंस कितना है, तो सिक्स है, तो हम सिक्स लिख दिए, ठीक है। डी से ए का डिस्टेंस कितना है, तो चार दो छः है, तो छः लिख दिए। उसके बाद प्लस टू न्यूटन यानी कि टू लिखें, फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस कौन सा पॉइंट पर, तो ए पॉइंट पर, तो टू इंटू फोर।
ठीक है। अब देखिए आठ छक अड़तालीस प्लस छः चौके चौबीस प्लस चार दूना आठ, ठीक है। तो ये जो है किस तरह से हो जाएगा, तो आठ चार बारह, बारह आठ बीस, ठीक है, उसके बाद चार दो छः, छः और दो आठ, ठीक है, तो ये हो गया अस्सी न्यूटन, ठीक है। ध्यान से सुनिएगा मेरे प्रिय छात्रों, चौबीस दूनी अड़तालीस, ठीक है, ये हो गया बहत्तर, बहत्तर आठ अस्सी, सो अस्सी न्यूटन का जो है ये फोर्स हो गया, तो इसका यूनिट होगा न्यूटन पर मीटर, ठीक है। तो M A equal to newton per metre. आप बोलिएगा कि मोमेंट का यूनिट क्या होगा, न्यूटन मीटर, क्योंकि force into perpendicular distance, so अस्सी न्यूटन पर मीटर हो जाएगा, ठीक है। न्यूटन पर मीटर नहीं, न्यूटन मीटर होगा, क्योंकि फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस है, सो न्यूटन मीटर होगा, ठीक है, पर मीटर नहीं, सॉरी हम माफ़ी चाहते हैं। अब जो है ये आपका फोर्स, अ, मोमेंट निकल गया, लेकिन सवाल यहाँ पर ख़त्म नहीं होती है। सवाल यहाँ पर यह है कि सर अगर हमें मोमेंट सी पॉइंट पर निकालना रहता तो क्या होता। तो अगर हमें मोमेंट सी पॉइंट पर निकालना रहता तो जहां पर सी पॉइंट पर जो मोमेंट है अर्थात जो फोर्स है ये जो है जीरो हो जाता और आपका जो है वैल्यू क्या आता, तो चार और डिस्टेंस भी बदल जाता, ठीक है। इसलिए अगर समझने की कोशिश कीजिएगा, अगर हम पूछें कि moment, moment at C point, ठीक है, हम सी पॉइंट पर निकाल के दिखा रहे हैं किस तरह से वैल्यू, वैल्यू जो है वेरी करेगा। तो सी पॉइंट पर निकालेंगे तो हो जाएगा एम सफिक्स सी। तो सबसे पहले जो है फोर्स कितना है, तो छः, ठीक है, छः गुने बी से सी का डिस्टेंस क्या है, क्योंकि हम सी पॉइंट पर निकाल रहे हैं तो छः गुने चार, ठीक है, तो छः गुने चार लिखें, प्लस यहां पर है चार न्यूटन, तो चार लिखेंगे, गुने डी से सी का डिस्टेंस क्या है, क्योंकि हम सी पॉइंट पर निकाल रहे हैं तो दो मीटर, तो दो मीटर लिख दिए। आप कहिएगा कि सर टू मीटर टू न्यूटन का क्या होगा, तो दो गुने यहाँ पर सी पर सी का डिस्टेंस क्या है तो जीरो, तो उसको हम नहीं लिखेंगे क्योंकि यहाँ पर जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब इसको जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा, छः चौके चौबीस प्लस छः चार दूनी आठ, ठीक है, सो आपका हो जाएगा बत्तीस न्यूटन मीटर, ठीक है, न्यूटन मीटर। सो यहाँ पर देखिए अगर हम ए पॉइंट पर निकालें तो अस्सी न्यूटन, अगर हम सी पॉइंट पर निकालें तो बत्तीस न्यूटन पर मीटर, ठीक है। ए पर कितना है अस्सी न्यूटन मीटर, बी पर जो है सॉरी सी पर जो है बत्तीस न्यूटन मीटर है। तो इस तरह से जो है मोमेंट निकाला जाता है, ठीक है।